Madhya Pradesh में मतदान हो चुका है, जल्द ही यहां परिणाम भी आने वाले हैं और इसी दौरान चुनाव आयोग ने इस बार काउंटिंग को लेकर खास तैयारियां भी की है। रिजल्ट और काउंटिंग के लिए जो चुनाव आयोग है उसने खासी तैयारियां की हैं। अधिकारियों को कई बड़े निर्देश भी जारी किए गए हैं। सभी प्रत्याशियों की सांसें इस समय बढ़ी हुई है। मध्यप्रदेश की किस्मत का फैसला 3 दिसंबर को होगा। EVM में सबकी किस्मत कैद है। परिणामों को लेकर प्रशासन ने अपना सख्त रवैया इख्तियार किया हुआ है। वोटिंग के खत्म होने के बाद EVM को स्ट्रांग रूम में कैद कर दिया गया है और साथ ही साथ स्ट्रांग रूम के बाहर सख्ती से पहरा दिया जा रहा है। जिला निर्वाचन अधिकारी ने दिन में 2 बार निरीक्षण के लिए भी जा रहे हैं और बार बार वहां की जो है तहकीकात की जा रही है। चुनाव आयोग ने इस बार काउंटिंग को लेकर खास तैयारियां की है और अधिकारियों को कई अहम निर्देश भी जारी किए हैं। आपको बता दें कि चुनाव आयोग ने इस बार 30 नवंबर तक एग्जिट पोल पर पूरी तरह से बैन लगा रखा है, जबकि 3 दिसंबर को जो परिणाम है वो आने वाले हैं। मतगणना को लेकर मध्यप्रदेश के मुख्य निर्वाचन पदाधिकारी अनुपम राजन ने मंगलवार को सभी कलेक्टरों के साथ वीडियो कॉन्फ्रेंस के जरिए बातचीत की थी। उन्होंने इस दौरान जिलेवार मतगणना को लेकर अहम चर्चा भी की। इस दौरान कई आवश्यक निर्देश भी दिए गए। अनुपम राजन ने बताया कि मतगणना 3 दिसंबर को सुबह 8 बजे से शुरू हो जाएगी और सबसे पहले यानी कि शुरुआत जो है वो पोस्टल बैलेट की गिनती से होगी। इसके बाद सुबह 8:30 बजे से EVM में दर्ज मतों की गणना की जाएगी। मतगणना की पूरी प्रक्रिया पारदर्शी होगी। साथ ही अभी से ही स्ट्रांग रूम के बाहर केंद्रीय बलों की तैनाती कर दी गई है। अब भी मध्यप्रदेश में आदर्श आचार संहिता प्रभावशील है। अब ऐसे में एग्जिट पोल को लेकर भी इस बार चुनाव आयोग ने सख्त रुख अपनाया है और अहम निर्देश दिए हैं। आयोग ने कहा है कि 7 नवंबर से एग्जिट पोल पर बैन लगाया गया है और 30 नवंबर की शाम 6:30 बजे तक निर्वाचन आयोग इसके संबंध में किसी भी प्रकार का कोई भी एग्जिट पोल का आयोजन कोई भी नहीं कर सकता है। अगर कोई इसका उल्लंघन करता है तो उसे 2 साल तक की सजा हो सकती है और साथ ही साथ जुर्माना भी लगाया जा सकता है।
VK News Madhya Pradesh Chhattisgarh, दिल बोलेगा देश सुनेगा।